Hey guys, you are watching Feed Outside and in this video we are talking about how you can edit any photo in just 2 minutes and put it on Instagram or make YouTube thumbnails using only your mobile phone और इस वीडियो के end में मैं आपको बताने वाला हो कि कैसे आप edit कर सकते हो अपने photos in just one click मतलब एक सेकंड में आपका photo edit हो जाएगा तो ये वीडियो end तक जरूर देखिए तो mobile में photo edit करने के लिए हम लोग जो app यूज़ करते हैं उसका नाम है Adobe Lightroom Mobile जिसे आप download कर सकते हो Google Play Store से तो ये app install करने के बाद मैं open कर लूँगा अपने mobile में Adobe Lightroom Mobile App तो पहले तो मैं open कर लेता हूँ Adobe Lightroom Mobile App तो ये open करने के बाद मैं जो photo edit करना चाहता हूँ वो मैं gallery से directly send करूँगा इस Adobe Lightroom Mobile App में पहले तो मैं अपने gallery में जाता हूँ और यहां से suppose मैं ये photo edit करना चाहता हूँ बॉटम लेफ्ट में जो button है send button इसे दबाईए और add to Lightroom नीचे जो option आ रहा है add to Lightroom तो जैसे कि आप देख पा रहे हो के adding photo to Adobe Lightroom तो अभी हम लोग फिर से जाएंगे Adobe Lightroom App में और click करेंगे all photos तो पहले ही top में आपको दिखाए देगा आपका photos तो फोटो एडिट करने से पहले आपको imagine करना होगा कि कैसा लुक चाहिए आपको जैसे कि इस फोटो में मुझे चाहिए थोड़ा सा contrasty लुक और इसका color से background में वह थोड़ा सा ज्यादा दिखे पहले जो नीचे light करके जो tab है इसे मैं क्लिक करूंगा और थोड़ा से exposure जो ह थोड़ा सा बराऊंगा ज्यादा नहीं ओके इतना ठीक है अभी background में जो lights वगरा है यह ज्यादा चमक रहा है तो इसको कम करने के लिए highlights थोड़ा सा कम करेंगे और contrast लाने के लिए फिर से हम लोग shadows को थोड़ा सा कम करेंगे और whites को थोड़ा सा बराएंगे इतना सा ठीक है और blacks को थोड़ा सा कम करेंगे अभी हम लोग जाएंगे बगल वाले टैब में जिसका नाम है color जो थार्मोमेटर करके जो एक symbol है इसको क्लिक करेंगे हम लोग तो इसमें आप देख पा रहे हो temperature tint vibrance और saturation करके जो option है तो इसमें पहले तो मैं temperature इसका थोड़ा ज्यादा दिखें तो इसके लिए मैं vibrance इसका ज्यादा कर दूँगा तो vibrance थोड़ा सा increase करने के बाद आप देख पा रहे हो कि कितना अच्छा दिख रहा है ये photo और thumbnail में कितना अच्छा लेगा अभी हम लोग जाएंगे जो उपर mix करके एक option है इसमें हम लोग जाएंगे इसमें आप individually colors का saturation increase, decrease कर सकते हो, luminance increase, decrease कर सकते हो तो पहले तो मैं जाओंगा red color में और इसका थोड़ा सा saturation increase, luminance थोड़ा से increase करूँगा और जो ओरेंज है इसका थोड़ा से सैचुरेशन डाउन करूंगा और लुमिनेस थोड़ा से इंक्रीज कर दूंगा येलो जो है इसका saturation थोड़ा से ज्यादा करूंगा क्योंकि background color में ज्यादा येलो है तो मैं चाहता हो कि उसका saturation थोड़ा से ज्यादा दीखे तो उसके लिए saturation थोड़ा ज्यादा और luminance थोड़ा से ज्यादा कर दूंगा और green भी है थोड़ा सा तो green का भी saturation थोड़ा से ज्यादा कर देंगे luminance थोड़ा से ज्यादा कर देंगे और जो blue है इसका भी थोड़ा सा saturation ज्यादा करेंगे अभी purple color तो मुझे नहीं देख रहा है इस photo में लेकिन magenta जो last में है इसको थोड़ा सा saturation हम लोग बराएंगे और luminance भी थोड़ा सा बराएंगे तो आप देख पा रहे हो कि कितना अच्छा दिख रहा है यह photo तो before after photo का देखने के लिए आप क्या करेंगे long press करेंगे photo के उपर जैसे के मैं इस photo के उपर long press करने वाला हूं hold करने वाला हूं तो यह दिखे का आपको before और यह जैसे मैं छोड़ दूंगा आपको दिखे आफ्टर तो यह है आफ्टर तो आप देख पा रहे हो कि कितना डिफरेंस बीपोर और आफ्टर में अभी बगल वाली टैब में जो है एफेक्स टैब तो इसमें मैं जाओंगा और थोड़ा सा इसका जो डी है मतलब जो मतलब फोगी जैसे एक एफेक्ट आता है ना कभी- इसका जो कॉर्णर से थोड़ा सा ब्लैक हो जाए ओके इतना सा ठीक है अभी अभी जो नेक्स्ट टैब है बगल वाली टैब उसका नाम है डीटेल स्टैब तो महाँ पर हम लोग जाएंगे और शार्पन थोड़ा सा करेंगे इसको थोड़ा सा इसमें शार्पनिंग एड़ करेंगे हम लोग बस इतना सही था तो हो गया हमारा फोटो एडिट आइटिंग इट लुक्स ग्रेट अभी मैं आपको बताने बाला हो कैसे आप दूसरा कोई फोटो एडिट कर सकते हो इन जस्ट वन क्लिक मतलब यह फोटो आपने एडिट कर लिया तो यह फोटो आपको से गैलाडी में से वह चुका है तो अभी ऐसे ही एक फोटो दूसरा फोटो एडिट करने के लिए आपको फिर से यह स्टेप दवर आने नहीं है तो आपको क्या करना है इसको यह जो ऊपर ट्री डट से इसको क्लिक कर लेना है और यहापे लिखा हुआ है क्लिए प्रीसेट मत तो मैंने नाम दे दूँगा गैंग टॉक गैंग टॉक फीट आउटसाइड और यह मैं राइट साइन पे क्लिक कर दूँगा ओके तो यह प्रिसेट सेव हो चुका है और सपोज मैं यह वाला फोटो मेरा फोटो एडिट करना चाहता हूँ तो फिर से मैं सेंट करूंगा एड लाइट रूम और उपर ही दिखेगा आपको यह फोटो इंपोर्ट हो चुका है तो यह ओपन कर लेंगे ओपन करने के बाद आपको सिंप्ली नीचे जो लाइट कलर एफेक्स जो टैप थे उसमें एकदम राइट में जाना है और यहां पर लिखा होगा प्रिसेट तो प्र आउटसाइड के नाम से तो यह वाला है वह वाला प्रिसेट तो सिंप्ली आपको इसमें क्लिक कर लेना है जो की काम है सिर्फ एक सेकंड का लिख कर लेते हैं और मैजिक देखिए तो हो गया यह फोटो एडिट फिर से हम लोग प्लिक कर लेंगे इस राइट साइन पर तो यह वाला फोटो हो चुका है पूरा कंप्लीट और यह आप शेयर कर सकते हो इंस्टाग्राम में और थामनिल भी बना सकते हो अपना फेस्बूक प्रोफाइल पिक्चर भी बना सकत आपके पास अगर प्रेसेट्स पहले से ही सेवड हैं और भी कम टाइम लगेगा हम लोग वोग तो मतलब ज्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि हम लोग के पास बहुत सारे प्रिसेट्स है तो अगर आपको चाहिए यह सारे पेलिद तो हम लोग को फोलो किजिए तो प्लीज प्लीज शेर योर फीडबैक्स वित अस के कैसा लगा ये वीडियो और परगेट तो सब्सक्राइब इस और न्यू तो चैनल और फाउंद वीडियो हेल्फफुल तो किप यूर फीड इंसाइड मैं भूली जा दो हूं किप यूर फीड इंसाइड